दोस्तों, क्या आप भी सोच रहे हैं और जानना चाहते हैं कि बारिश के मौसम में कौन सा हमें तेल लगाना चाहिए और किस तरीके से लगाना चाहिए? तो आज की वीडियो आपके लिए है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हाँ, शुरू करने से पहले इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल जी यू एस टी यानी कि gharelu upay saral tarikey में। बारिश के मौसम में दोस्तों पता है आप सभी को कि बहुत उमस हो जाती है। इस मौसम में हमें त्वचा और बालों की देखभाल पर ज़्यादा ध्यान देना बेहद ज़रूरी होता है। इस मौसम में दोस्तों एक छोटी सी लापरवाही भी आपकी त्वचा और बालों को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा सकती है। दोस्तों आमतौर पर तो हम सभी अपने त्वचा की देखभाल बहुत अच्छे तरीके से कर लेते हैं, लेकिन कई बार हम अपने बालों को नज़रअंदाज कर देते हैं। ऐसे में बालों के झड़ने, चिपचिपे होने और फ्रीजी होने की जो समस्या है वो बढ़ जाती है। दोस्तों मौसम के हिसाब से ही हमें अपने बालों की भी केयर करनी चाहिए। ये नहीं कि एक ही तरीके से हम पूरे साल अपने बालों की केयर कर रहे हैं, बल्कि हमें मौसम के हिसाब से अपने बालों की केयर करनी चाहिए। चाहे वो कोई बच्चा हो, बूढ़ा हो, बड़ा हो, कोई औरत हो या कोई पुरुष हो, सभी को अपनी रूटीन, बालों की जो रूटीन है उसे मौसम के हिसाब से ही रखना चाहिए। चलिए अब मैं आप सभी को बताती हूँ कि बारिश के मौसम में किस तरह के बालों में तेल लगाना चाहिए, यानी जिनके बाल जो होते हैं वो ऑयली होते हैं उनको बारिश के मौसम में तेल लगाने से बचना चाहिए।
दोस्तों जिनकी scalp ऑयली है।
पंद्रह दिन में उन्हें सिर्फ एक बार ही तेल अपने बालों में लगाना चाहिए। अगर आपके बाल ड्राई और फिजी हैं तो आपको हफ्ते में एक बार तेल लगाने की ज़रूरत है। कई महिलाओं का स्कैल्प जो है वो ऑयली होता है, मगर बालों की लेंथ में फ्रिजीनेस होती है। ऐसे लोगों को अपने बालों की स्कैल्प पर तेल नहीं लगाना चाहिए, यानी कि जो आपके बालों का लेंथ है उस पे आपको हाथों में, पाम में अपने तेल ले करके और अपने लेंथ पे अच्छे से मसाज करनी चाहिए, ना कि स्कैल्प में। स्कैल्प मतलब होता है दोस्तों जड़ें। मैं कह यहाँ पे कह रही हूँ कि बालों की जड़ों में नहीं बल्कि बालों की लंबाई पे आपको तेल लगाना चाहिए। अगर आपने बालों में कोई केमिकल ट्रीटमेंट लिया है तो मौसम कोई भी हो आपको बालों में तेल ज़रूर लगाना चाहिए। ख़ास तौर पर अगर केमिकल ट्रीटमेंट लेने के बाद आपके बाल बहुत ही अधिक ड्राई हो गए हैं तो हफ्ते में आपको दो बार बालों में तेल ज़रूर लगाना चाहिए। लेकिन अगर नॉर्मल आपके बाल हैं, यानी आपने कोई ट्रीटमेंट नहीं लिया है, तो जैसे मैंने बताया है कि ऑयली स्कैल्प वाले को पंद्रह दिन में एक बार लगाना चाहिए और ड्राई और फ्रीजी हेयर वाले को हफ्ते में एक बार इस्तेमाल करना चाहिए। चलिए मैं अब आप सभी को बता दूं कि कौन सा हेयर ऑयल यानी कौन सा तेल आपको मानसून के मौसम में लगाना चाहिए।
तो इस मौसम में दोस्तों या तो आप ऑलिव ऑयल या फिर आप सरसों का तेल या फिर आप नारियल का तेल, इनमें से कोई भी एक तेल ले लेंगे और उसके साथ में आपको जो मिलाना है वो मिलाना है टी ट्री ऑयल के दो से तीन ड्रॉप, मैक्सिमम चार ड्रॉप आप मिला सकते हैं। दोस्तों इसको मिला करके आपको अपने बालों की जड़ों में लगाना है। दोस्तों tea tree oil anti fungal होता है, इसलिए इसके एंटी फंगल गुण स्कैल्प पर dandruff की जो समस्या होती है, जो चिपचिपा और खुजलीपन आपको महसूस होता है, उन सभी को रोकने में मदद करता है। टी ट्री का इस्तेमाल कई एंटी dandruff शैम्पू में भी किया जाता है। यह आपके बालों से जो चिपचिपापन है उसे हटा देता है और आपके स्कैल्प को यानी कि आपके जड़ों को मॉइस्चराइज भी करता है। तो इस तरीके से तीनों तेल में से आप कोई भी तेल का इस्तेमाल करें, उसके साथ टी ट्री की चार बूंदें ज़रूर डालें और इसको अपने बालों की जड़ों में लगाएं और इसे आप एक घंटे के लिए छोड़ दें। एक घंटे के बाद अपने बालों को शैम्पू से साफ़ कर लें। अगर आपको उसके बाद भी लगता है कि आपके बाल अभी ऑयली हैं तो आप दो बार शैम्पू इस मौसम में अपने बालों में कर सकते हैं। यानी कि एक बार आपने बाल धो लिया, दोबारा फिर थोड़ा और शैम्पू लेके अपने बालों को धो लीजिए। इससे आपके बालों से अच्छी तरह से जो तेल है वो निकल जाएगा और आपको चिपचिपापन महसूस नहीं होगा। उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये सारी जानकारी अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और इसे शेयर करें। साथ ही साथ मुझे यह भी बताएं कि आगे कौन सी वीडियो आप देखना चाहते हैं, किस टॉपिक पे मैं आप सभी के लिए वीडियो बनाएं, ज़रूर मुझे कमेंट में कमेंट करके बताएं। दोस्तों आप मेरे इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पे और भी मैं जानकारी आप सभी के साथ शेयर करूंगी। तो चलिए अगली वीडियो में फिर आप सभी से मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।